हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope that you all are fit and fine. हम लोग Measuresofcentraltendencies में मोड यानी कि Bahulak का कंसेप्ट कवर कर रहे थे और हमारे पास एक लास्ट सेशन मोड का बचा था which is mode या Bahulak इन Specialcases. कुछ Specialcases में मोड किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। तो बेसिकली आज की मेरी जो ये video है वो टोटली प्रैक्टिकल बेस्ड है। मैंने तीन क्वेश्चंस लिए हैं जिसके जरिए मैं आपको कुछ Specialcases मोड के समझाने की कोशिश करूँगी। सो क्वेश्चन नंबर वन, पहला क्वेश्चन है कि आपको अंक यानी कि मार्क्स दिए हुए हैं और आपको आवृत्ति यानी कि फ्रीक्वेंसी दी हुई है। सबसे पहले अगर हम मार्क्स को ध्यान से देखें तो आपको देखने में क्या पता चल रहा है कि सीरीज कौन सी है। सीरीज इंक्लूसिव सीरीज है। और अगर आपको मोड के केस में कॉन्टिन्यूस सीरीज वाली जो video मैंने आपको दी थी, अगर आप वो ध्यान दो तो उसमें मैंने आपको बताया था कि हमें ये जरूर चेक करना है कि कहीं गलती से हमें इंक्लूसिव सीरीज तो नहीं दी हुई, क्योंकि इंक्लूसिव सीरीज को हमें किसमें कन्वर्ट करना है, एक्सक्लूसिव सीरीज में। और हम ये मीडियन के केसेस में सीख चुके हैं कि किस तरीके से हम इंक्लूसिव सीरीज को एक्सक्लूसिव सीरीज में कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं फिर भी आपको थोड़ा सा हाईलाइट करूँगी। हमें ये डिफरेंस देखना होता है, ये डिफरेंस जितना हो उस डिफरेंस का हाफ हमें लोअर लिमिट में से माइनस कर देना होता है और अपर लिमिट्स में हमें उन्हें ऐड कर देना होता है। जैसे अगर आप यहाँ पर डिफरेंस देखो तो डिफरेंस वन का है, वन का हाफ पॉइंट फाइव बनता है, हाफ ही बनता है। तो हम पॉइंट फाइव यहाँ जो ये लोअर लिमिट्स हमें दे रखी हैं इनमें से माइनस करते चले जाएँगे और जो ये इधर वाली हमें अपर लिमिट्स दे रखी हैं इनमें हम ऐड करते चले जाएँगे। तो कुछ इस तरीके से हमारा क्वेश्चन बन जाएगा, यानी कि 29.5 to 34.5, 34.5 to 39.5, 39.5 to 44.5 and so on. तो अब आप ध्यान से देखो, एक क्लास की अपर लिमिट दूसरी क्लास की मतलब नेक्स्ट क्लास की लोअर लिमिट बन रही है। जब इस तरीके की श्रृंखलाएँ बन जाती हैं तो इस तरीके की सीरीज को हम एक्सक्लूसिव सीरीज बोलते होते हैं। फ्रीक्वेंसी में कोई चेंज नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि हमने कौन सा ऑर्डर चेंज किया है, ऑर्डर तो हमारा असेंडिंग ऑर्डर ही है। तो इसलिए जिसकी जो फ्रीक्वेंसी थी सामने उसको हम वैसे ही लिखा रहने देंगे। अब अगर हम फिर फ्रीक्वेंसीज को देखें तो देखो फ्रीक्वेंसीज जो हैं वो लगभग सेम सा उछाल दे रही हैं, कुछ ज्यादा फर्क नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर इंस्पेक्शन मेथड लगा सकते हैं। और अगर मैं मोड कैलकुलेट करना चाहूँ, ठीक है, क्योंकि हम मोड कर रहे हैं तो हम ऑब्वियसली कि इसमें मोड कैलकुलेट करेंगे। अगर मैं मोड कैलकुलेट करना चाहूँ तो सतत श्रृंखलाओं के केस में यानी कि कॉन्टिन्यूअस सीरीज के केस में हमें मोड का ये फॉर्मूला यूज करना होता है। और अगर हम इस फॉर्मूले को ध्यान से देखें तो हम सबसे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी के सामने वाली मॉडल क्लास और कॉरस्पॉन्डिंग F1, ऊपर वाली F0 और नीचे वाली F2, इस फॉर्मूले का अगर हम यूज कर कर ये जो वैल्यूज हमें दी हुई हैं इन्हें पुट करें तो कुछ इस तरीके से हमारी इंफॉर्मेशन डिस्क्राइब कर सकते हैं हम। Lower limit F1, F0, F two F one minus F zero minus F two multiply by I, और आई कितना है देखो सब में समान होना चाहिए, ये भी हमने पॉइंट पढ़ा था, और सब में समान ही है, पाँच का डिफरेंस ही है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, हम लोग आई को यहाँ पर फाइव लेंगे। Then उसके बाद जब हम कैलकुलेशंस करेंगे तो कुछ इस प्रकार से हमारा मोड जो है वो 47.5 मार्क्स। रिमेंबर आपको मैंने बहुत बार बता दिया है कि हमने यूनिट साथ में जरूर लिखना है, तो 47.5 मार्क्स हमारा मोड या Bahulak यानी कि Z निकल आएगा। तो I hope कि आपको ये फर्स्ट क्वेश्चन जिसमें हमें इंक्लूसिव सीरीज को एक्सक्लूसिव सीरीज में कन्वर्ट करना था, ये समझ में आ गया होगा। अब एक और स्पेशल केस जो मैंने आज लिया है वो है आपको मिड वैल्यूज दे रखी हैं, आपको मिड वैल्यूज दे रखी हैं। मिड वैल्यूज का मतलब आपको पता है, आपने मीन वाले चैप्टर्स भी पढ़े हैं तो आपको मिड वैल्यूज पता है। फ्रीक्वेंसीज हमें दे रखी हैं, तो अब ध्यान दो कि जब हमें मिड वैल्यू दे रखी हो, हमें क्लास इंटरवल वर्गांतर ना दिया हुआ हो, तो किस प्रकार से हमें इस मिड वैल्यू की मदद से वर्गांतर निकालना है। देखो जैसे हम इंक्लूसिव सीरीज के केस में कहते थे कि डिफरेंस देखो कितने का है, हाफ लोअर लिमिट में से माइनस कर दो, हाफ अपर लिमिट वाले में ऐड कर दो। बिल्कुल इसी तरीके से हमने यहाँ पर भी सबसे पहले डिफरेंस देखना है। अगर आप डिफरेंस देखो तो डिफरेंस टेन टेन का है। अब इस डिफरेंस का भी हमने ऐसा ही करना है, हाफ कर लेना है। लेकिन अब करेंगे क्या, एक बार हाफ माइनस कर दो, वो लोअर लिमिट बन जाएगी, एक बार हाफ ऐड कर दो, वो अपर लिमिट बन जाएगी। अब देखो यहाँ पर आपको मिड वैल्यू 15 दे रखी है और नेक्स्ट मिड वैल्यू 25 दे रखी है, तो इसका मतलब डिफरेंस कितना है, 10 का।
टेन का हाफ कितना बना? फाइव। मैंने आपको बोला है कि लोअर लिमिट बनाने के लिए फिफ्टीन में से फाइव माइनस कर दो और अपर लिमिट बनाने के लिए इसी फिफ्टीन में फाइव ऐड कर दो। इसका मतलब हमारा जो फर्स्ट क्लास इंटरवल बनेगा वो बनेगा टेन टू ट्वेंटी। अगर हम नेक्स्ट करें तो उसमें ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी फाइव में से फाइव माइनस और इधर ट्वेंटी फाइव में फाइव ऐड। सब में हम इस तरीके से ही अगर करते चले जाएँगे तो हमारी जो क्लास इंटरवल्स हैं वो कुछ इस प्रकार से बन जाएँगी। अब ये असेंडिंग भी हैं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी भी नहीं दे रखी है, हमें एक्सक्लूसिव सीरीज भी बन गई हैं। इसका मतलब हम अब मोड इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। अब फिर से हमें रेगुलर फॉर्म में ही दे रखी है, कोई इरेगुलरिटी नहीं दिख रही है, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी इजीली आइडेंटिफाई हो रही है। तो this is our model class, ये एफ वन है, ये एफ जीरो है और ये एफ टू है। तो हम हमारे फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे, इंफॉर्मेशन फिल करेंगे। लोअर लिमिट फिफ्टी है, उसके बाद एफ वन ट्वेंटी एट है, एफ जीरो सिक्सटीन है, two F one minus F zero minus F two, F two fifteen है और डिफरेंस हमारे पास टेन का है। तो हम इसको सॉल्व करेंगे, फिल करेंगे तो हमारे पास कुछ इस तरीके से कैलकुलेशंस हो जाएँगी और हमारा जो मोड है, Bahulak जो है वो फिफ्टी फोर पॉइंट एट हमारे पास आ जाएगा। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा जिसमें मिड वैल्यूज का केस लिया हुआ था। लास्ट क्वेश्चन जिसे मैंने स्पेशल केस में कवर किया है, जिस तरीके से हमने मीडियन के केस में किया था कि कोई मिसिंग फ्रीक्वेंसी है जिसे हमने कैलकुलेट करना है, बिल्कुल उसी तरीके से मोड के केस में भी इस तरीके का क्वेश्चन एक लिया गया है जिसमें आपको क्लास इंटरवल्स दिए हुए हैं, आरोही क्रम में ही दिए हुए हैं, इंक्लूसिव सीरीज की फॉर्म में ही दे रखे हैं। आपको फ्रीक्वेंसीज दे तो रखी हैं लेकिन एक फ्रीक्वेंसी मिसिंग है, उसकी जगह पर एफ लिखा हुआ है। अब आपको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, लिखते हैं कि if mode is equal to one fifty four, अगर Bahulak one hundred and fifty four है तो हमने कैलकुलेट करनी है एफ की वैल्यू। अब देखो, अब मैं यहीं से अपना आंसर शुरू कर रही हूं।
अगर मोड 154 है तो मॉडल क्लास कौन सी होगी? ऑब्वियसली है जो 154 कवर कर रही है वो वाली क्लास इंटरवल हमारी मॉडल क्लास होगी। इसका मतलब हमारी मॉडल क्लास 150 टू 160 है। अब हमने क्या पढ़ा हुआ है कि मॉडल क्लास के कॉरस्पॉन्डिंग यानी कि सामने वाली F1 होती है, ऊपर वाली F0 होती है और नीचे वाली F2 होती है फ्रीक्वेंसीज में। अब अगर हम मोड का फॉर्मूला अप्लाई करें, जो कि ये वाला है जो हमने पहले दो क्वेश्चंस में भी देखा है, अर्लियर वीडियोस में भी देखा था, तो हम इसे अगर फिल करेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारी इंफॉर्मेशन फिल हो जाएगी। मोड हमें 154 दिया हुआ है, लोअर लिमिट हमारी 150 है, F1 हमें पता नहीं है तो हम F1 ही लिख देंगे, F0 हमें 12 दे रखा है, then 2F1 as it is आ जाएगा क्योंकि we don't know the value of F1, हमने उसे कैलकुलेट करना है। देन उसके बाद F0 हमें दे रखा है और F2 हमें 8 पता है। डिफरेंस इज 10। अब अगर हम इंफॉर्मेशन को और ज्यादा एक्सप्लोर करें और ज्यादा आगे कैलकुलेशन करें तो देखो ये जो 150 यहाँ प्लस में है वो जब इस साइड पर जाएगा तो वो मैथमेटिकल टर्म्स लगाओ, ये माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा और इधर हमारे पास अभी फिलहाल यही बच जाएगा। इसे हमने माइनस किया, यहां पर ये 4 आ गया और मैंने इस 10 को इस न्यूमरेटर वाली, ये जो फ्रैक्शन में ऊपर वाली रकम थी, मैंने इसी के साथ इसे मल्टीप्लाई कर दिया तो ten F one minus one twenty बन गया। और ये जो डिनोमिनेटर में नीचे पड़ी थी रकम minus two F one minus twelve, sorry two F one minus twelve minus eight, इसको मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर कर इधर लेकर जाऊंगी तो मेरे पास जो मेरी इंफॉर्मेशन है वो अब कुछ इस तरीके की बन जाएगी। अब आपको पता है, आपने मैथ्स में पढ़ा है कि वेरिएबल वाली को एक साइड पर कर लेते होते हैं और जो हमें न्यूमेरिकल डिजिट्स दिए होते हैं उनको हम एक साइड पर कर लेते होते हैं। तो हमने कुछ इसी तरीके से किया है, मैं 120 को इधर ले आई हूं और एट एफ वन को उधर ले गई हूं। तो इसको जब मैंने सॉल्व किया तो फिर फर्दर इस तरीके की इंफॉर्मेशन बन गई। Then 40 divided by 2 F one, F one is equal to 20, that is F is equal to 20, क्योंकि हमें हमारे क्वेश्चन में यहाँ पर एफ ही लिखा हुआ था, तो इसलिए हमने जरूर एंड में बताना है, एट द एंड हमने जरूर ये बात बतानी है कि हमें जो ओरिजिनल आंसर हमारा फ्रीक्वेंसी वाला चाहिए था वो कितना आया है। तो आई होप कि जो मैंने आपको ये तीन क्वेश्चंस करवाए हैं आज मोड के स्पेशल केस वाले, ये आपको समझ में आए होंगे। समझ में आए हैं। अभी तक अगर चैनल आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो काइंडली सब्सक्राइब दी चैनल ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स जो हैं वो टाइमली मिलते रहें। Share the videos and like the videos too. हम नेक्स्ट वीडियोस में हमारी Statistics के जो कुछ थ्योरेटिकल पॉइंट्स हैं, थ्योरेटिकल कंसेप्ट्स हैं, हम उनको कवर करने की कोशिश करेंगे ताकि आपकी एक तरीके से रिवीजन हो सके, आपको एक तरीके से रिकॉल हो सके कि Statistics में हमने क्या-क्या और करना है या किया है। Thank you so much.